अच्छा आज हम लोगों ने डेडलॉक और स्टारवेशन का पढ़ना है और इससे आगे सिंक्रोनाइजेशन के ही कुछ और टूल्स हैं, कुछ और एल्गोरिदम्स हैं जिनको हम लोगों ने पढ़ना है। दो टर्म्स हैं यहाँ पे, एक है डेडलॉक और एक है स्टारवेशन, ठीक है। डेडलॉक का आगे भी काफ़ी दफ़ा हम लोग डेडलॉक पे बात कर चुके हैं कि डेडलॉक होता क्या है। डेडलॉक जो है वो टू और मोर प्रोसेसेस जो कि एक सर्कल के अंदर हो और हर एक वो रिसोर्स रिक्वायर कर रहा है जो कि आगे नेक्स्ट किसी के पास जो है ऑक्यूपाइड है, ठीक है। तो एक सर्कल होता है जिसके अंदर डेडलॉक आया होता है, हर एक प्रोसेस नेक्स्ट का वेट कर रहा होता है। तो ये बड़ी पेनफुल सिचुएशन होती है जिसके अंदर जो है सिस्टम आपका या तो क्रैश हो जाता है या फिर इसके डिफरेंट जो सोल्यूशन डेडलॉक के प्रोवाइड किए गए हैं उनको भी देख लेंगे। तो डेडलॉक होता क्या है इतनी तो आपको समझ है, ठीक है। इसकी डेफिनेशन एक दफ़ा दोबारा पढ़ लेते हैं। Deadlock, two or more processes are waiting indefinitely for an event that can be caused by only one of the waiting processes, ठीक है। तो क्या है कि सारे के सारे प्रोसेस इनडेफिनेटली, ठीक है, for a long period of time जो है वो वेट में ही लगे हुए हैं कि एक जो है प्रोसेस अपने रिसोर्स को रिलीज करे तब जो है वो बाकी सारे पीछे को बारी बारी यूज़ करके और डेडलॉक जो है उसको ख़त्म करे। यहाँ पे डेडलॉक की एक एग्जांपल इन्होंने बताई हुई है। Let S and Q be two semaphore initialize to one, ठीक है। अब डेडलॉक को ये समझा रहे हैं यहाँ पे सेमाफोर से। दो सेमाफोर ले लिए। सेमाफोर क्या होता है? इंटीजर वेरिएबल्स होते हैं, ठीक है, जिनको हम एक्वायर करके लॉक करके वेट में दे के जाते हैं और फिर आते हुए रिलीज कर देते हैं। दो सेमाफोर लिए, एक है एस एक है क्यू, और इन दोनों को इनिशियलाइज कर दिया वन से। दो प्रोसेसेस है P zero and P one. अब पी जीरो ने क्या है, क्रिटिकल सेक्शन के अंदर जाना है, तो इसने वेट को दे दिया एस। एस क्या था वन, वो हमारे पास हो गया जीरो, ठीक है। पी जीरो जो क्रिटिकल सेक्शन में चला गया। दो सेमाफोर है यहाँ पे, एक नहीं है, ठीक है। पी वन है, उसने क्या कर दिया, क्यू को सेमाफोर, क्यू जो सेमाफोर था उसको वेट में दे दिया, वन से जीरो कर दिया और अपने क्रिटिकल सेक्शन में चला गया, ठीक है। अब पी जीरो जो था उसने एस वाले को तो दे दिया, लेकिन उसको क्यू वाले की भी जरूरत थी। वो कहता था मैंने क्यू वाला सेमाफोर भी यूज करना है, लेकिन वो क्यू वाले सेमाफोर को जब वेट में भेजा तो वो इसको मिल नहीं सकता था, वन से जीरो हो नहीं सकता था, क्योंकि पी वन ने क्या है इसको पहले से एक्वायर किया हुआ था, ठीक है। तो अब ये क्या आ गई, ठीक है, एक डेडलॉक आ गया। पी पी जीरो ने एस वाले को दे दिया, ठीक है, हो गया, उसको लॉक लग गया। क्यू वाले को एक्वायर किया तो क्यू वाला क्या है, पहले पी वाले ने एक्वायर किया हुआ था, ठीक है, वो रिलीज होगा तो इसको मिलेगा। और पी वाले ने जब एस वेट मतलब एस वाले को एक्वायर करना चाहा तो वो क्या था, वो पहले पी वाले ने लिया हुआ था। तो अब यहाँ पे क्या है, दो प्रोसेसेस इन्होंने लिए, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। वो क्या है, इन्होंने एक एक तो ले लिया सेमाफोर, दूसरे वाला जो लेना है वो दूसरे के पास है, ठीक है। तो अब वो क्या है, दोनों एक दूसरे के वेट में बैठे हैं, ना पहले वाला दूसरे को टर्न दे रहा है, ना दूसरे वाला पहले को टर्न दे रहा है। तो इस तरह से क्या है, ये डेड लॉक की कंडीशन आ गई दो प्रोसेसेस के दरमियान, ठीक है। तो दोनों में से हर कोई यही चाह रहा है कि दूसरे वाला रिलीज करे और उसको मिल जाए, लेकिन वो दोनों ही क्या है, ना रिलीज कर रहे हैं ना दूसरे को मिल रहे हैं। तो इस इस तरह से ये क्या है, डेड लॉक आ जाएगा, ठीक है। तो वो डेड लॉक <clears throat> अब यहाँ पे ख़त्म कर जब होगा तो फिर ही वो सिग्नल को देंगे और सिग्नल से रिलीज होके फिर आगे प्रोसीजर देंगे, ठीक है। तो समझाने के यहाँ पे क्या है, डेड लॉक कंडीशन को जो है इन्होंने थोड़ा सा शो करके हाईलाइट करके दिखाया है कि किस तरह से एक प्रोसेस जो है उसको दूसरे का रिसोर्स चाहिए, दूसरे वाले को पहले का चाहिए, ठीक है। इस तरह से डेड लॉक है। <clears throat> आगे है स्टारवेशन। स्टारवेशन क्या है, इनडेफिनेट ब्लॉकिंग, ठीक है। मतलब स्टारवेशन हम कहते हैं जब कोई एक प्रोसेस जो है वो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम से जो है वेट कर रहा है रिसोर्स के लिए और उसको रिसोर्स नहीं मिल रहा, जबकि बाकी जो है वो बार बार से आते जा रहे हैं, रिसोर्सेज लेते जा रहे हैं, ठीक है। वो बेशक उनकी प्रायोरिटी बेस रखी हुई है, ये जो भी रखी हुई है, वो जो है बार बार रिसोर्सेज लेते जा रहे हैं और कुछ प्रोसेसेस ऐसे हैं जो कि लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम से वेट कर रहे हैं लेकिन उनको रिसोर्स नहीं मिल रहा, तो इसका मतलब है वो स्टारवेशन, स्टारवेशन कहते हैं भूख होना, ठीक है, कहत पड़ना। तो वो क्या है, वो बेचारे स्टार्व होके बैठे हुए, स्टारवेशन में है, ठीक है। A process may never be removed from the semaphore queue in which it is suspended, ठीक है। तो क्या है कि वो जिस वेटिंग क्यू के अंदर पड़ा हुआ है, वेट कर रहा है कि उसकी बारी आ जाए, उसको वो क्या है वहीं पे पड़ा हुआ है, उसको वहां से रिमूव ही नहीं किया जा रहा, ठीक है। वो बेचारा एक लंबे टाइम से वहीं पे पड़ा हुआ है और वेट कर रहा है और वेट ही करता जा रहा है। फिर स्टारवेशन का एक छोटा सा सोल्यूशन भी दिया हुआ है यहाँ पे, वो क्या है, प्रायोरिटी इन्वर्जन। प्रायोरिटी इन्वर्जन क्या है, इन्वर्ट करना प्रायोरिटी को, ठीक है। ये सोल्यूशन है स्टारवेशन का। Scheduling problem when lower priority process hold a lock needed by a higher priority process. यहाँ पे क्या है, प्रायोरिटी इन्वर्जन के अंदर क्या है कि प्रायोरिटी को इन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है, प्रायोरिटी को रिवर्स कर दिया जाता है, उल्ट कर दिया जाता है, ठीक। अच्छा, प्रायोरिटी इन्वर्जन में हम लोग कहते हैं, क्योंकि वैसे तो इस तरह से होता है कि जो हाई प्रायोरिटी प्रोसेस होते हैं उनकी प्रायोरिटी फर्स्ट होती है, वो सिस्टम को पहले एलोकेट करते हैं रिसोर्सेज को।
रहने दे कोई।
लेकिन प्रायोरिटी इन्वर्जन क्या है, सॉरी स्टारवेशन का सोल्यूशन नहीं है, लेकिन वैसे आपको एक टर्म है जो बता रही हूँ। प्रायोरिटी इन्वर्जन के अंदर क्या है, ये तब होती है जब लो प्रायोरिटी के प्रोसेस जिनकी कम प्रायोरिटी होती है, जिन्होंने बाद में चलना होता है, लेकिन वो पहले आ जाएं, रिसोर्सेज को पहले एलोकेट कर लें, तो ये क्या होता है, प्रायोरिटी इन्वर्जन होता है, ठीक है। Scheduling problems when low priority processes hold a lock, ठीक है, जब लो प्रायोरिटी वाले प्रोसेस लॉक को होल्ड कर ले, इनको क्रिटिकल सेक्शन मिल जाए, needed by a high priority process, ठीक है, जो कि नीड थी हाई प्रायोरिटी प्रोसेस की, उनको मिलना था, ठीक है, क्रिटिकल सेक्शन उनको लॉक मिलना था, लेकिन उनकी जगह लो प्रायोरिटी प्रोसेस जो है जब ये होल्ड कर ले रिसोर्स को, क्रिटिकल सेक्शन में चले जाए, तो इसको हम क्या कहते हैं, प्रायोरिटी इन्वर्जन, कि प्रायोरिटी इन्वर्ट हो गई है, रिवर्स हो गई है, ठीक है। जब resources higher schedule higher priority वाले को मिलने थे, उसको छोड़ के लो प्रायोरिटी वाले को मिल गए, ठीक है, तो ये इसको हम कहते हैं प्रायोरिटी इन्वर्जन। फिर इस प्रायोरिटी इन्वर्जन को सॉल्व किया जाता है एक प्रोटोकॉल से जिसका नाम है प्रायोरिटी इनहेरिटेंस प्रोटोकॉल, ठीक है। इसको हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे, जस्ट प्रोटोकॉल का नेम है कि इसको इस प्रोटोकॉल के थ्रू जो है वो रिजॉल्व किया जाता है। अच्छा, आगे है कुछ क्लासिकल प्रॉब्लम है सिंक्रोनाइजेशन की, ठीक है। पहले हमने सॉफ्टवेयर बेस्ड सोल्यूशन पढ़ा सिंक्रोनाइजेशन का, पीटरसन सोल्यूशन, फिर हमने हार्डवेयर बेस्ड दो तीन एल्गोरिथम पढ़े, पहले टर्न से पढ़ा, फिर टर्न और फ्लैग से पढ़ा, फिर उसके बाद जो है ये पीछे दो तीन एल्गोरिदम हमने पढ़े, ठीक है। वो सारे क्या थे, हार्डवेयर बेस्ड थे, सेमाफोर्स वगैरह, जिसके अंदर हम लॉक एक्वायर करते हैं। अब ये भी क्या सिंक्रोनाइजेशन की ही प्रॉब्लम को यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं और उसी के सोल्यूशन बताएंगे, लेकिन ये क्या क्लासिकल प्रॉब्लम, थोड़ी सी ट्रेडिशनल प्रॉब्लम है, ठीक है, लेकिन इनको हम डिस्कस करेंगे। इनमें से एक प्रॉब्लम डाइनिंग फिलोसफर प्रॉब्लम जो थी वो मैंने आपको करवा दी थी, बाकी दो प्रॉब्लम रह गई थी वो हम लोग आज करेंगे। एक है बाउंडेड बफर प्रॉब्लम और एक है रीडर राइटर प्रॉब्लम, ठीक है। तो फर्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास bounded buffer problem. Bounded buffer problem क्या है, N buffers each can hold one item, ठीक है। एन बफर का साइज दे दिया है, मेमोरी का साइज दे दिया है। बाउंडेड बफर हमने पीछे पढ़ा था ना, बाउंडेड और अनबाउंडेड बफर, तो ये क्या बाउंडेड बफर जिसके अंदर क्या है, बफर की लोकेशन फिक्स है, लिमिटेड है, एन बफर की लोकेशन है, ठीक है, जिसके हर एक बफर के लोकेशन पे एक एक आइटम रखा होगा। एक सेमाफोर ले लिया म्यूटिक्स, सेमाफोर एक वेरिएबल है, जो मर्जी इसको नाम दे दे, एस वी सिंक म्यूटिक्स जो मर्जी दे दे। तो यहाँ पे एक सेमाफोर लिए जिसका नाम रखा हुआ है म्यूटिक्स, ठीक है, उसको इनिशियलाइज कर दिया है वन से। एक और यहाँ पे सेमाफोर लिया है जिसका नाम है फुल और इसको इनिशियलाइज कर दिया जीरो से। फिर एक और सेमाफोर लिया है यहाँ पे, उसका नाम है एम्प्टी और इसको वैल्यू दे दी है एन, ठीक है। अब ये क्या है, एक बाउंडेड बफर है हमारे पास, एक मेमोरी लोकेशन है, एन बफर है, म्यूटिक्स इसके अंदर एक हमने सेमाफोर ले लिया है और दो और ले लिए, एक है फुल और एक है एम्प्टी।
फुल को इनिशियलाइज कर दिए ज़ीरो से, इसका क्या मतलब है कि जब हम ये सिस्टम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, प्रॉब्लम के स्टार्ट पे है, तो वो एन बफर्स जो है वो फुल क्या है उसका ज़ीरो, कोई भी उसके अंदर वैल्यू नहीं रखी हुई, वो सारा का सारा क्या है एम्प्टी। तो एम्प्टी को कर दिया एन, कि एन की एन जो लोकेशन है वो सारी की सारी क्या है एम्प्टी है, एम्प्टी है, खाली है इस टाइम पे, ठीक है। और फुल जो है वो कोई भी नहीं है, फुल को ज़ीरो और एम्प्टी को एन कर दिया कि एन की एन लोकेशन एम्प्टी पड़ी है और फुल उसमें से ज़ीरो है, कोई भी एलिमेंट उसके अंदर प्रोड्यूस करके नहीं रखा हुआ, ठीक है। तो ये इसके अंदर हम लोग आगे डिस्कस करते हैं इसको। एन बफर है, म्यूटेक्स एक ले लिया है, वैल्यू वन दे दी है, ठीक है, जो कि लॉक एक्वायर करने के लिए होगा। फुल ले लिए ज़ीरो, ठीक है, सेमाफोर जो कि देखेगा कि कभी कोई भी एलिमेंट इसके अंदर प्रोड्यूस नहीं हुआ वो ज़ीरो है। एम्प्टी है एन, कि सारे के सारे क्या है इस टाइम पे एम्प्टी है, कोई भी इसके अंदर वैल्यू नहीं पड़ी हुई, ठीक है। अब इस प्रॉब्लम को हम लोग डिस्कस करते हैं। ये वही वाली प्रॉब्लम है जो पीछे हम लोग डिस्कस करते आ रहे हैं ना, प्रोड्यूसर कंज्यूमर वाली, तो उसी को ही जो है पीछे हम लोगों ने देखा है, आ, उसको सिंपल वे से किया हुआ था, यहाँ पे उसको सेमाफोर की मदद से किया हुआ है, ठीक है। तो हर एक आगे जैसे हम टर्म पढ़ते जा रहे हैं, ये उसके साथ साथ उन्हीं प्रॉब्लम्स को उस उन सॉल्यूशंस के साथ जो है करते जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम वही प्रोड्यूसर कंज्यूमर की प्रॉब्लम बाउंडेड बफर के अंदर ले रहे हैं सेमाफोर के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या है, प्रोड्यूसर का कोड दिखाया हुआ है। प्रोड्यूसर ने क्या करना है, प्रोड्यूस करना है और आइटम्स को बफर के अंदर रखवाते जाना है, ठीक है। लेकिन ये सिंक्रोनाइज्ड है, ठीक है, कि यहाँ पे जो है वो पता होगा कि सिंक्रोनाइज वे से प्रोड्यूसर कंज्यूमर काम कर रहे हैं, इनके जो रिजल्ट्स हैं वो एम्बिगुअस नहीं होंगे। Do while लगाई हुई है, सबसे पहले do start की है, produce an item in the next produce. अब यहाँ पे क्या आइटम प्रोड्यूस करना है प्रोड्यूसर ने, तो वो किस तरह से प्रोड्यूस करेगा, एम्प्टी और सिग्नल का आपको पता है, सॉरी वेट एंड सिग्नल का आपको पता है। वेट के अंदर वैल्यू डिक्रीमेंट होती है, लॉक रिक्वायर होता है, और सिग्नल के अंदर जो है वैल्यू इंक्रीमेंट होती है, लॉक रिलीज हो जाता है ताकि किसी और को मिल जाए, ठीक है। अब यहाँ पे वेट के अंदर किसको भेज दिया, एम्प्टी को, ठीक है। एम्प्टी क्या था हमारे पास, एन था, ठीक है, एम्प्टी एन था ना हमारे पास, कि अभी सारी की सारी वैल्यूज क्या है बफर के अंदर एम्प्टी है, इसके अंदर कोई भी वैल्यू नहीं रखी हुई, ठीक है, पीछे जो आपको बताया है। तो एम्प्टी क्या था, एन था, ठीक है, मतलब एन जितनी भी लोकेशन थी सारी क्या इस टाइम खाली पड़ी है, उसको वेट के अंदर भेज दिया। ये क्या करेगा, क्योंकि प्रोड्यूस करके एक आइटम रखना है बफर के अंदर, तो एम्प्टी की एन लोकेशन में से एक को माइनस कर देना ताकि एक वाली एम्प्टी जो है एन था तो एन माइनस वन हो जाए, जो एनथ वाली लोकेशन होगी वहां पे क्या प्रोड्यूस करके वो रखेगा, ठीक है।
तो वेट के अंदर एम्प्टी को भेज दिया एम्प्टी जो डिक्रीमेंट हो गया बाय वन ठीक है? अब यहाँ पे क्या है एम्प्टी तो चलो उन्होंने बफर की लोकेशन को कम कर दिया कि यहाँ पे वो प्रोड्यूस करके रखेगा। अब लॉक भी एक्वायर करते हैं लॉक एक्वायर करना है तो क्या है यहाँ पे? म्यूटिक्स म्यूटिक्स सेमाफोर हमने लिया था ताकि उनके दरमियान सिंक्रोनाइजेशन रहे और म्यूटिक्स का लॉक लगा रहे और एक टाइम पे एक ही जो है क्रिटिकल सेक्शन में जाए, ठीक है? तो म्यूटिक्स वन से इनिशियलाइज किया हुआ था। वेट के अंदर क्या भेज दिया? म्यूटिक्स म्यूटिक्स वन से ज़ीरो हो गया मीन्स इस प्रोड्यूसर को लॉक मिल गया। इसने क्या है, एक बफर की वैल्यू को डिक्रीमेंट कर दिया, ठीक है, और प्रोड्यूस करके आइटम जो है उस एनथ वाली लोकेशन के ऊपर रख दिया, ठीक है। जब बाहर निकलने लगेगा, प्रोड्यूस करके बाहर निकलेगा तो क्या करेगा, म्यूटिक्स को सिग्नल दे देगा कि म्यूटिक्स जो है अब हमारा जो है वो ज़ीरो किया था, वो रिलीज़ हो गया, वो दोबारा से वन हो गया। अब कोई और जो है प्रोड्यूसर इसके अंदर आके प्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है। और जो फुल वाली लोकेशन वहाँ थी वो ज़ीरो थी स्टार्ट के अंदर, ठीक है, कोई भी फुल नहीं है। तो यहाँ पे सिग्नल के अंदर फुल को भेज देगा कि फुल वाली एक लोकेशन को इंक्रीमेंट कर दिया जाए, ठीक है। एम्प्टी को एक डिक्रीमेंट कर दिया और फुल को एक इंक्रीमेंट कर दिया क्योंकि प्रोड्यूस करके जब वो रखेगा तो एक वैल्यू फिल हो जाएगी तो एम्प्टी की एक वैल्यू कम हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह से है यहाँ पे कंज्यूमर का, ठीक है, वहाँ पे प्रोड्यूसर का हमने कोड पढ़ा है, सेम उसी तरह से कंज्यूमर का है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है, उसको देखते हैं। डू लगी हुई है, इसने क्या करना है, इसने कंज्यूम करना है, बफर से एलिमेंट्स को उठाना है। तो ये क्या करेगा, वेट के अंदर फुल को भेज देगा, क्योंकि इसने फुल मेमोरी होगी या उसमें से एक को माइनस करना है, फुल को एक माइनस करना है, क्योंकि उसमें से एक उठा लेना है इसने एलिमेंट, एक को एक्सेस कर लेना है, ठीक है। तो वेट के अंदर फुल भेज दिया, फुल जो है एक डिक्रीमेंट हो जाएगा, एक लोकेशन जो है फुल वाली खत्म हो जाएगी, ठीक है, और म्यूटिक्स एक्वायर कर लेता है, ठीक है, लॉक लगा लेता है, लॉक ले लेगा, फुल वाली एक जो है उसको कम करवा देगा और बफर में से एक को कंज्यूम कर लेगा, एक एलिमेंट को, ठीक है, उठा लेगा। फिर कंज्यूम करने के बाद क्या है, खुद को रिलीज करेगा, जो म्यूटिक्स लॉक लगाया था उसको रिलीज कर देगा कोई, ताकि कोई दूसरा जो है कंज्यूमर या प्रोड्यूसर जो है वो आ सके, और एम्प्टी वाला जो है उसको एक इंक्रीमेंट कर देगा, क्योंकि इसने क्या करना है, कंज्यूम करना है, इसने फुल को एक कम करना है और एम्प्टी को क्या है एक ज्यादा करना है, ठीक है, कि एक एलिमेंट कंज्यूम कर लिया, फुल वाला एक कम हो जाए और एम्प्टी लोकेशन जितनी थी एक ज्यादा हो जाए, क्योंकि एक लोकेशन और एम्प्टी हो गई है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से है, ये दोनों एक दूसरे के रिवर्स है, ठीक है। जो वहां पे फुल और एम्प्टी को दे रहे थे वो यहाँ पे उसका रिवर्स हो जाएगा, ठीक है, पर क्योंकि उसने प्रोड्यूस करके रखना है और इसने यहाँ से कंज्यूम करना है। तो ये इसका था आ, हमारे पास बाउंडेड बफर का यूजिंग सेमाफोर। तो इसके अंदर कोई मसला है आप लोगों को, मुझे जल्दी से बता दें, फिर हम लोग आगे चलते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास प्रॉब्लम है रीडर राइटर प्रॉब्लम ठीक है? कि एक प्रोसेस है रीडर जिसने रीड करना है और एक का नाम रखा हुआ है राइटर जिसने राइट करना है, ठीक है? आ, मतलब ये मल्टीपल हो सकते हैं मल्टीपल प्रोसेस रीड कर सकते हैं मल्टीपल राइट कर सकते हैं। वैसे आपको बताया कि रीडर और राइटर किसका नाम है? प्रोसेस है ये ठीक है? अब यहाँ पे ये प्रॉब्लम है कि क्रिटिकल सेक्शन के अंदर इन्होंने अगर रीडर गया है ना रीडर रीड करने गया है क्रिटिकल सेक्शन के अंदर तो बाकी मल्टीपल रीडर वहाँ पे आके रीड कर सकते हैं लेकिन कोई राइटर वहाँ पे आके राइट नहीं कर सकता। ठीक है? इसको गौर से सुने। अगर कोई रीडर क्रिटिकल सेक्शन में है रीडिंग परफॉर्म कर रहा है तो दूसरे रीडर आ सकते हैं, क्योंकि रीडिंग करनी है, वहाँ पे कोई अपडेशन नहीं करनी तो वो रीड कर सकते हैं मल्टीपल आके वहाँ पे प्रोसेसेस लेकिन राइट नहीं कर सकते। ठीक है? राइटर नहीं आ सकता। और अगर राइटर है ना क्रिटिकल सेक्शन के अंदर, फिर ना तो रीडर आ सकता है और ना ही राइटर आ सकता है। ठीक है? इस बात को मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ। अगर क्रिटिकल सेक्शन के अंदर रीडर है तो दूसरे रीडर आके रीड कर सकते हैं, लेकिन राइटर आके राइट नहीं कर सकता। और अगर राइटर क्रिटिकल सेक्शन में है तो फिर ना तो राइटर आ सकता है, ना ही रीडर आ सकता है। ठीक है? तो मतलब क्रिटिकल सेक्शन में कोई भी नहीं जा सकता, सिर्फ़ जब रीडर होगा तो दूसरा रीडर जा सकता है, उसके अलावा कोई नहीं जा सकता, ना रीडर के लिए, ना राइटर के लिए। ठीक है? ये बात क्लियर है आपको? इस बात की समझ आई है?
यस मैम आ गया।
ठीक है। अब हम इसको डिस्कस करते हैं, जो कुछ लिखा है वो वही है जो मैंने आपको बताया है, लेकिन अब ज़रा क्लियर हो जाएगा, ठीक है? A data set is shared among a number of concurrent processes, ठीक है? मल्टीपल प्रोसेसेस आपके सिस्टम के अंदर चल रहे हैं, उनके पास क्या है, वही एक डाटा है, एक रिसोर्स है जिसको उन सबने शेयर करना है, ठीक है? क्रिटिकल सेक्शन यहाँ पे एक रीडर है, राइटर है, एक नहीं है, मल्टीपल है, सॉरी, ठीक है? Reader only read the data set, they do not perform any update, ठीक है? रीडर का क्या काम है? सिर्फ़ रीडिंग परफॉर्म करना, ठीक है? वो राइटिंग तो नहीं कर सकता। राइटर क्या काम करेगा? Can both read और राइट, ठीक है? राइटर जो है वो वहाँ पे रीड भी कर सकता है, राइट भी कर सकता है, ठीक है? तो इसी वजह से ये हमने रिस्ट्रिक्शन लगाई है कि सिर्फ़ जब रीडर होगा तब भी कोई रीडर आ सकता है, राइटर नहीं आ सकता, ठीक है? ताकि अपडेट ना हो, क्योंकि मल्टीपल लोग वहाँ पे रीड कर रहे हैं प्रोसेसेस, अगर एक भी राइटर ने आके अपडेशन वहाँ पे कर दी तो कोई एक अपडेटेड इन्फॉर्मेशन पढ़ ले, दूसरा जो है वही पुरानी वाली पढ़ ले तो मसला हो जाएगा। इस वजह से कहा है कि कोई राइटर नहीं आ सकता। और जब राइटर होगा क्रिटिकल सेक्शन में फिर ना रीडर आ सकता है और ना कोई और राइटर आ सकता है।
ठीक है? तो प्रॉब्लम यहाँ पे क्या allow multiple reader to read at the same time ठीक है? कि मल्टीपल रीडर्स को हम अलाउ करें कि वो रीडिंग परफॉर्म करें, लेकिन और कोई राइटर यहाँ पे ना आ सके, ठीक है? तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। जो शेयर डाटा होगा इनके दरमियान वो कौन कौन सा होगा? डाटा सेट होगा, ठीक है? सेमाफोर एक ले लिए इन्होंने आर डब्ल्यू म्यूटिक्स ठीक है? सेमाफोर को कुछ भी नाम दे सकते हैं। इन्होंने दे दिया है R W mutex read write mutex और इनिशियलाइज कर दिया वन से, ठीक है? एक्चुअल में ये वाला म्यूटिक्स किसके लिए? आपके राइटर के लिए काम करेगा, आपके राइटर को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए, ठीक है? आगे इसको देखते हैं। तो एक सेमाफोर है आर डब्ल्यू म्यूटिक्स जिसको इनिशियलाइज किया वन से। एक और सेमाफोर लिया है म्यूटिक्स जिसको इनिशियलाइज किया है वन से। एक इंटीजर टाइप का काउंट लिया है जिसका नाम रखा है रीड काउंट और इसको इनिशियलाइज किया है ज़ीरो से, ठीक है? अब दो म्यूटिक्स है आर डब्ल्यू म्यूटिक्स और म्यूटिक्स इन दोनों को इनिशियलाइज किया है हमने वन से और रीड काउंट है उसको हमने इनिशियलाइज किया है ज़ीरो से, ठीक है? इनको अब आगे देखते हैं। अच्छा यहाँ पे आप सबसे पहले राइटर का है। राइटर का बड़ा आसान सा कोड है कि जब राइटर नहीं होना तब कोई भी नहीं जा सकता क्रिटिकल सेक्शन में, ना रीडर ना राइटर, ठीक है? बिल्कुल सिंपल है। और फिर इससे आगे जो है रीडर का उसको देखते हैं। यहाँ पे अब है हमारे पास राइटर, do do while लगी हुई है, ठीक है? Do start की, wait R W mutex R W mutex क्या था हमारे पास? वन था। इसको वेट में भेजा मीन्स ये ज़ीरो हो गया, ठीक है? राइटर आ गया। राइटर ने अपना लॉक क्या है एक्वायर कर लिया है, वन से ज़ीरो हो गया वेट के अंदर भेजने से। राइटिंग वो अपनी परफॉर्म कर रहा है, ठीक है? और जाते हुए क्या है सिग्नल के अंदर अपना आर डब्ल्यू म्यूटिक्स देगा और रिलीज़ कर देगा। मतलब राइटर आया, उसने लॉक लिया, राइटिंग की और जाते हुए रिलीज़ कर दिया। अब कोई दूसरा राइटर आ सकता है। जब पहला राइटर निकल जाएगा तब कोई दूसरा राइटर जो क्रिटिकल सेक्शन में आ सकता है, ठीक है? बिल्कुल सिंपल सा इसका काम है। क्योंकि दूसरा जब कोई आएगा यहाँ पे रीडर या राइटर आएगा वो पहले से लॉक एक्वायर होगा, ठीक है? वन से ज़ीरो वो होगा, कोई भी नहीं इसके अंदर आ सकेगा। ये अपनी रीडिंग परफॉर्म करेगा और जाते हुए इसको रिलीज़ कर देगा, वन से ज़ीरो से वन कर देगा, ठीक है? आगे है रीडर का। अब रीडर क्या काम करेगा? रीडर के अंदर कोड स्टार्ट हो रहा है, do while लगाई हुई है, do wait के अंदर इसने दे दिया म्यूटिक्स। म्यूटिक्स क्या था? वन था। वेट के अंदर दिया तो म्यूटिक्स ज़ीरो हो गया, ठीक है? मीन्स रीडर ने अपने लिए लॉक एक्वायर किया।
रीड काउंट हमने लिया हुआ था ताकि हमें पता चले क्रिटिकल सेक्शन के अंदर इस टाइम कितने नंबर ऑफ़ रीडर अवेलेबल है जो वहाँ पे रीड कर रहे हैं, क्योंकि रीडर तो जा सकते हैं मल्टीपल, राइटर नहीं जा सकता। राइटर को अब यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट करना है और रीडर को हमने किया है अलाउ करना है कि रीडर जा सकते हैं, ठीक है, मल्टीपल। तो सबसे पहला रीडर आया, उसने वेट के अंदर म्यूटेक्स दिया, लॉक ले लिया। रीड काउंट ज़ीरो था, रीड काउंट को प्लस प्लस किया कि अब पहला रीडर सिस्टम के अंदर आ गया है क्रिटिकल सेक्शन के अंदर, ठीक है। तो रीड काउंट क्या हो गया, वन। एक कंडीशन यहाँ पे लगी हुई है कि if read count is equal to one, इसका क्या मतलब है कि अगर पहला ये रीडर है, क्योंकि पहला ही रीडर है अभी, ठीक है, कि अगर ये क्रिटिकल सेक्शन के अंदर पहला रीडर है तो ये क्या करेगा, ये वेट के अंदर भेज देगा आर डब्ल्यू म्यूटेक्स को। आर डब्ल्यू म्यूटेक्स किस लिए काम कर रहा था, ये वाला राइटर के लिए, कि जो राइटर का को राइटर का म्यूटेक्स है वन था, इसको जीरो कर दे, वेट में जाकर ये क्या होगा, जीरो होगा। इसका क्या मतलब है कि जब पहला हमारा रीडर आया, उसने चेक किया क्या मैं पहला हूँ, यस ये पहला रीडर है, उसने आर डब्ल्यू म्यूटेक्स जो राइटर का म्यूटेक्स का उसको जीरो करवा दिया ताकि मैं रीडिंग कर रहा हूँ, मेरे बाद राइटर तो रीडर तो आ सके लेकिन कोई राइटर ना आ सके, ठीक है। तो उसने चेक किया मैं पहला रीडर था, ठीक है, वो पहला रीडर था। यहाँ पे उसने अब लॉक कर दिया राइटर के लिए, कोई राइटर नहीं आ सकेगा, उसको वेट में भेज दिया, उसको जीरो कर दिया, ठीक है। और फिर खुद अपना ही जो म्यूटेक्स था जो कि रीडर ने अपने लिए लिया हुआ था उसको यहाँ पे रिलीज कर दिया, अपने ही लॉक को रिलीज कर दिया। क्यों रिलीज किया? क्योंकि उसने अपना रीडर वाला लॉक रिलीज किया ताकि नेक्स्ट दूसरे रीडर आ सके। राइटर को रिस्ट्रिक्ट कर दिया, राइटर नहीं आएगा, वेट के अंदर भेज दिया ताकि वो जीरो हो जाए। और अपना जो राइट रीडर ने अपने लिए लिया हुआ था म्यूटेक्स लॉक, उसको यहाँ पे क्या रिलीज कर दिया, उसको जीरो से वन दोबारा कर दिया ताकि दूसरे रीडर अब इसके अंदर आ सके और रीडिंग परफॉर्म कर सके, ठीक है। तो अब इसके अंदर क्या है, पहला रीडर आया, उसने चेक किया मैं पहला हूँ, यस वो पहला था, उसने क्या किया राइटर को लॉक कर दिया और अपना रीडर वाला लॉक जो है रिलीज कर दिया ताकि बाकी रीडर आ सके, रीडिंग कर सके, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या क्रिटिकल सेक्शन के अंदर रीडिंग परफॉर्म कर रहा है। अब बाहर जाते हुए क्या काम करेगा, अच्छा अभी तो वो क्या है पहला रीडर ही है, ठीक है, हम पहले वाले का सिनेरियो ही ले रहे हैं कि सपोज अभी और कोई रीडर नहीं आया, पहले वाला रीडर ही था, ठीक है, अपना लॉक रिलीज कर दिया और राइटर को रिस्ट्रिक्ट कर दिया, रीडिंग परफॉर्म की। अब बाहर जाते हुए क्या करेगा, वेट म्यूटेक्स, रीडर जो अपना लॉक है उसको फिर से एक्वायर करेगा क्रिटिकल सेक्शन से बाहर जाते हुए, दोबारा से वेट के अंदर क्या है म्यूटेक्स को कॉल कर दिए, ठीक है। और अब क्योंकि इसने बाहर निकलना है, ठीक है, बाहर निकलना है तो इसने क्या किया, रीड काउंट को डिक्रीमेंट कर दिया।
रीड काउंट को डिक्रीमेंट किया मतलब क्योंकि रीड काउंट यहाँ पे क्या था, प्लस प्लस होकर जीरो से वन हो गया था क्योंकि हमारा एक रीडर सिस्टम के अंदर था। यहाँ से जाते हुए उसने अपना काउंट जो डिक्रीमेंट किया, वो क्या था, पहला ही रीडर था, वो वन से फिर जीरो हो गया, ठीक है। इसने चेक किया यहाँ पे, if read count is equal to zero, yes. इसका क्या मतलब है, रीड काउंट अगर जीरो है तो उसका मतलब है अभी कोई भी रीडर सिस्टम के अंदर नहीं था, वो पहला ही रीडर था जिसने रीडिंग परफॉर्म की है और बाहर निकलते हुए अपना काउंट जब डिक्रीमेंट किया वो दोबारा से जीरो हो गया। इसका मतलब है कोई भी और रीडर इस टाइम सिस्टम के अंदर नहीं है, सिस्टम आपका खाली है, ठीक है। तो फिर अब जब सिस्टम आपका खाली है तो क्या कर देगा, सिग्नल के अंदर दे देगा R W mutex. R W mutex यहाँ पे हमने राइटर को रिस्ट्रिक्ट किया था ना, रोका था, यहाँ पे क्या उसको रिलीज कर देंगे। उसको रिलीज इस सूरत में करना जब ये if condition ठीक होगी। If condition का क्या मतलब है कि रीड काउंट के, सॉरी कि अब यहाँ पे जो है क्रिटिकल सेक्शन के अंदर ना ही कोई रीडर है ना ही कोई राइटर है, ठीक है, क्योंकि जीरो था, तो इसने आर डब्ल्यू म्यूटिक्स को क्या है दोबारा से रिलीज कर दिया यहाँ पे कि अब क्योंकि अंदर कोई भी नहीं है, रीडर राइटर नहीं है, तो हमारा कोई राइटर आ सकता है यहाँ पे राइट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इसने इसीलिए यहाँ पे दोबारा से वेट के अंदर म्यूटिक्स दिया था, अपने आप को दोबारा अपने लॉक को रिस्ट्रिक्ट किया था ताकि अभी कोई रीडर ना आए, मैं चेक कर लूँ, अगर मैं पहला रीडर हूँ, मैं बाहर जाने से मेरा काउंट जीरो हो जाता है, तो फिर मैं रिलीज कर देता हूँ राइटर को ताकि कोई और राइटर आ सके, ठीक है। तो इस वजह से इसने रिलीज कर दिया राइटर को भी और दोबारा रिलीज कर दिया अपने रीडर को भी, ठीक है, कि रीडर राइटर अब सारे रिलीज है, क्रिटिकल सेक्शन अभी खाली है, राइटर भी आना चाहे तो इसके अंदर आ सकता है, रीडर भी आना चाहे तो आ सकता है। अगर यहाँ पे रीडर आ गया तो फिर उसके बाद मल्टीपल रीडर तो आ सकेंगे लेकिन राइटर नहीं आ सकेगा। और अगर रीडर नहीं आया तो सबसे पहले अगर राइटर आ गया तो राइटर के बाद ना तो यहाँ पे रीडर आ सकेगा ना ही यहाँ पे राइटर आ सकेगा, ठीक है। तो ये इसका रीडर का कोड था। राइटर का बिल्कुल सिंपल सा था, लेकिन रीडर के अंदर जो है उसने थोड़ा चेक करना था कि वो पहला है या आ, कौन सा रीडर है, उसके लिहाज से वो जो है यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट कर रहा है राइटर को, ठीक है। इस कोड को समझिए, दो मिनट है आपके पास, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम है तो मुझसे पूछें।